Student, welcome to the concept booster class. आज हम लोग बात करने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जिसका नाम है Trigonometric Ratios। कि Trigonometric Ratios को कैसे कन्वर्ट करते हैं एक दूसरे में, उसके बारे में हम बात करेंगे, जो कि बच्चों को काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है इसके बारे में देख करके कि कैसे कन्वर्ट करें। आपके टेंथ क्लास में कुछ क्वेश्चंस भी आते हैं ऐसे जिसमें आपसे पूछा जाता है कि कन्वर्ट कीजिए आप साइन थीटा को सेक के अंदर, कोस, कोस थीटा को कॉट के अंदर, तो कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं हम लोग इसको, उसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग इन रेशियोज को थोड़ा समझ लेते हैं। मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, बहुत छोटी सी ट्रिक बताऊंगा जिसके थ्रू आप इजीली बिना आइडेंटिटीज के अंदर जाएं इजीली आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। लेकिन पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि जो Trigonometric Ratios होते हैं वो किसको डिफाइन करते हैं। जैसे कि sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta and cosec theta. ये Trigonometric Ratios हैं जो राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स के रेशियोज को बताते हैं। अब इनको याद कैसे करना होता है तो उसके लिए आपके पास ट्रिक होती है कि पंडित बद्री प्रसाद आपको याद होगा, हर हर बोले, इससे आप याद कर सकते हो। इसमें साइन को रिप्रेजेंट कौन सा कर रहा है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, मतलब साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज के इक्वल। और उसके बाद में कॉस किसके इक्वल होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज के इक्वल हो जाएगा। टेन इक्वल होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस के इक्वल, एंड कॉट हो जाएगा। फिर ये नीचे वाले जितने भी Trigonometric Ratios हैं ये ऑपोजिट होते हैं इनके, मतलब टाइन, टेन का रेसिप्रोकल तो हो जाएगा कॉट, कॉस से कॉस का रेसिप्रोकल हो जाएगा सेक, और साइन का रेसिप्रोकल हो जाएगा कॉसेक। तो यहाँ पे कॉट का रेसिप्रोकल हो, टेन का रेसिप्रोकल होता है कॉट, तो ये हो जाएगा बी अपॉन पी। सेक हो जाएगा कॉस का reciprocal, it means H upon B, और कॉसेक हो जाएगा साइन का reciprocal, it means H upon P. तो यहाँ से हम लोग देख सकते हैं कि साइन जो होता है वो होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, कॉस होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, टेन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ऐसे ही इनके रेसिप्रोकल्स ये वाले हो जाते हैं। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ट्रिक के बारे में जिससे हम लोग Trigonometric Ratios को कन्वर्ट करेंगे दूसरे Trigonometric Ratios के अंदर, ठीक है। बहुत ध्यान से देखिएगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा अभी। चलिए हम एक एग्जाम्पल से सॉल्व करते हैं। सपोज हमें सारी Trigonometric Ratios को सेक थीटा में कन्वर्ट करना है, सारे Trigonometric Ratios को, मींस साइन, कोस, टेन, सबको हमको किसमें कन्वर्ट करना है, सेक के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करेंगे? या तो आप देखो, जैसे मुझे साइन को सेक में कन्वर्ट करना है तो मैं क्या करूंगा, मैं देखूंगा कि साइन का सेक के साथ डायरेक्ट रिलेशन क्या है। डायरेक्ट नहीं है तो फिर मैं इनडायरेक्ट रिलेशन देखूंगा, मैं कुछ आइडेंटिटीज अप्लाई करूंगा, फिर उसके बाद में मैं उसको सॉल्व कर पाऊंगा। बट मैं आपको जो ट्रिक बताने वाला हूं, आपको कोई आइडेंटिटी की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, बहुत ईजिली सॉल्व कर पाओगे। सपोज मुझे सेक में कन्वर्ट करना है सारी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज को, तो कैसे करेंगे, एक दो चीजें मैं बताऊंगा, उसका बिल्कुल ध्यान रखना। पहली चीज आपको ये देखना है कि सेक जो होता है वो किसका रेसिप्रोकल होता है। सेक हम देख पा रहे हैं कि sec is a reciprocal of cos theta, sec theta cos theta का रेसिप्रोकल है। तो मैं क्या लिख सकता हूं यहाँ पे, Cos theta is equal to one upon sec theta, क्योंकि सेक और कॉस एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। So I can write cos theta is equal to one upon sec theta. अभी क्या करेंगे, अभी मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाता हूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा, समझ में आ जाएगा सारा। एक राइट एंगल ट्रायंगल हम लोग बनाते हैं, ठीक है। अभी कोस को हम लिखते कैसे हैं, कोस को लिखते हैं हम लोग बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो according to that it will be base upon hypotenuse. Okay, base upon hypotenuse हो जाएगा। बेस का मतलब बेस किसके इक्वल होगा, ये जो ट्राइंगल हमने बनाया है इसका बेस इक्वल होगा वन के और हाइपोटेन्यूज हो जाएगा सेक थीटा के इक्वल। तो बेस तो हो जाएगा इसका वन के इक्वल और हाइपोटेन्यूज हो जाएगा सेक थीटा के इक्वल। हमने फिगर को इसी तरीके से बनाया है, जैसे ए बी सी इसको नाम दे दें। We will take theta here, ताकि क्या हो 90 डिग्री और थीटा जहां पे बनता है वो तो बेस हो जाएगा इसका, ये तो हो गया इसका बेस। अगर ये बेस हो गया, हाइपोटेन्यूज ये होता ही है, तो परपेंडिकुलर हो जाएगा अपना ए बी, ठीक है। अब हम सारे trigonometric ratios को कन्वर्ट करने वाले हैं बहुत इजीली सेक थीटा के अंदर। यहाँ पे देखिए हमने क्या किया, कॉस थीटा को वन अपॉन सेक थीटा लिख सकते हैं। कॉस होता क्या है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो मतलब बेस की जगह तो मान लेंगे वन, हाइपोटेन्यूज की जगह आ जाएगा सेक थीटा। हम इस ट्राइंगल का परपेंडिकुलर निकाल सकते हैं क्या? As you can see this is a right angle triangle. With the help of Pythagoras theorem हम लोग इजीली इसका परपेंडिकुलर फाइंड कर सकते हैं। क्या होता है, P square is equals to H square minus B square. Just put the value in this formula. Hypotenuse कितना है, it is sec theta, so it will be sec theta whole square minus base is one ना, तो it will be one square. तो perpendicular square, sorry perpendicular square is equal to sec theta the whole square is equal to sec square theta minus one square will be equal to one. So यहाँ से हम लोग पी की वैल्यू निकालना चाह रहे हैं, परपेंडिकुलर निकालना चाह रहे हैं, चाह रहे हैं, इसलिए स्क्वायर को भी ट्रांसपोज कर देंगे। स्क्वायर को ट्रांसपोज करेंगे, square becomes square root and it will be sec square theta minus one, इसका स्क्वायर रूट बन जाएगा। तो हमारे पास में परपेंडिकुलर कितना आ गया है, sec square theta minus one का स्क्वायर रूट। अब इस ट्राइंगल के हमारे पास में बेस भी है, हाइपोटेन्यूज भी है और परपेंडिकुलर भी है। और अच्छी बात क्या है कि सारी चीजें सेक के फॉर्म में है, हमने सेक के फॉर्म में निकाल दिया है। अब आपको जो चाहिए आप इजीली निकाल सकते हो। देखो मैं पहले साइन थीटा निकालता हूँ। साइन थीटा सेक के फॉर्म में देखो क्या होगा, साइन थीटा क्या होगा, साइन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर कितना है यहाँ पे, परपेंडिकुलर आ रहा है sec square theta minus one upon hypotenuse है, हाइपोटेन्यूज कितना आ रहा है, it will be sec theta. Simple. अगर मुझे कॉस को कन्वर्ट करना हो तो कॉस तो डायरेक्ट वन अपॉन सेक हो ही जाता है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। अब मैं टेन को कन्वर्ट करता हूँ सेक में, ध्यान दीजिएगा। टेन थीटा को कैसे करेंगे सेक में कन्वर्ट, टेन क्या होता है अपना परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर क्या है बेटा यहाँ पे, परपेंडिकुलर आ रहा है यहाँ पे under root Sec square theta minus one upon base आएगा, बेस की वैल्यू क्या है वन। अब नीचे चाहे वन लिखो चाहे ना लिखो, इसका वैल्यू आप ऐसा भी लिख सकते हो केवल under root sec square theta minus one. ऐसे ही आपको अब ये पता चल गया, आप कुछ भी निकाल सकते हो इससे। अब कॉट कैसे निकालेंगे, कॉट को आप वहाँ से भी निकाल सकते हो, टेन को अपोजिट भी कर सकते हो। कॉट क्या हो जाएगा, perpendicular upon base, perpendicular means this, sorry cot हो जाएगा आपका base upon perpendicular, base means ये वाला और परपेंडिकुलर अपना ये हो जाएगा। तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस तो टेन हो जाता है हमारा। कॉट क्या हो जाएगा, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, बेस कितना है, बेस है वन और परपेंडिकुलर हो जाएगा हमारे पास में under root sec square theta minus one. तो इस वे से आप किसी भी Trigonometric Ratio को इजीली कन्वर्ट कर सकते हो सेक में, ठीक है। चलिए एक और एग्जाम्पल लेकर के समझते हैं इसको कि और Trigonometric Ratio में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है। तो जैसा कि अभी आपने देखा कि हम लोगों ने किस तरीके से सारे Trigonometric Ratios को सेक में कन्वर्ट किया। मान लीजिए यहीं पे आपको अगर कॉट में कन्वर्ट करना हो, क्वेश्चन आ जाता है कि convert all the trigonometric ratios into cot, तो कॉट में कैसे करेंगे, तो सेम चीज करेंगे हम लोग। पहले देखेंगे कॉट किसका रेसिप्रोकल होता है, तो हमको पता है कि टेन का रेसिप्रोकल होता है। तो क्या लिख सकते हैं हम लोग, tan theta is equals to one upon cot theta. मतलब हमको एक ऐसा ट्राइंगल बनाना है जिसकी साइड्स कॉट की फॉर्म में हो, तो उसके लिए हमको क्या देखना पड़ेगा, कॉट किसका रेसिप्रोकल होता है, टेन का रेसिप्रोकल होता है। टेन थीटा को लिख दिया मैंने one upon cot theta. Tan होता क्या है हमारे पास में, टेन होता है perpendicular upon base, it means P upon B. Perpendicular one हो जाएगा, बेस हो जाएगा आपका कॉट थीटा। तो now I am gonna make a triangle, right angle triangle. ऐसा एक राइट एंगल ट्राइंगल बनाते हैं, इसको नाम देते हैं ए बी सी। थीटा मैं यहीं पे ले रहा हूँ ताकि अपना बेस ये रहे और परपेंडिकुलर ये रहे, ये हाइपोटेन्यूज हो ही जाएगा। तो अकॉर्डिंग टू दिस परपेंडिकुलर कितना है हमारा वन, तो परपेंडिकुलर वन हो जाएगा। बेस कितना है हमारा कॉट थीटा, बेस हो गया कॉट थीटा। इसका हाइपोटेन्यूज निकालना है आपको, ठीक है। Same Pythagoras theorem, h square is equal to p square plus b square, just put the values. Perpendicular कितना है one, it will be one square. Base कितना है cot theta, it will be cot theta the whole square. H square is equal to one का स्क्वायर कितना होता है वन होता है, plus cot theta the whole square क्या हो जाएगा, it will be cot square theta. यहाँ पे अपने को हाइपोटेन्यूज की वैल्यू निकालनी है, स्क्वायर को ट्रांसपोज कर दो, स्क्वायर ट्रांसपोज करोगे ये बन जाएगा स्क्वायर रूट। तो ये आ गया one plus cot square theta in root, है ना। तो हाइपोटेन्यूज क्या आ गया हमारे पास में, one plus cot square theta, ठीक है।
ये आ जाएगा हमारे पास में। अब हमारे पास में एक ट्राइंगल है ऐसा जिसकी सारी साइड्स कॉट की फॉर्म में है, बेस कॉट थीटा है, हाइपोटेन्यूज ए हो गया और परपेंडिकुलर वन हो गया इसका, ठीक है। सो हम इजीली अब सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को कॉट में कन्वर्ट कर सकते हैं। साइन थीटा को कैसे करेंगे? साइन क्या होता है हमारे पास में? साइन थीटा होता है perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse होता है ना, तो परपेंडिकुलर कितना है बताओ मुझे? बहुत अच्छे, वन है, और हाइपोटेन्यूज क्या हो जाएगा इसमें? हाइपोटेन्यूज हो जाएगा under root one plus cot square theta, ठीक है। तो ये साइन थीटा कन्वर्ट हो गया। ऐसे ही अगर हमको करना हो कॉस को कन्वर्ट, कॉस थीटा को कैसे करेंगे कॉट में? कॉस होता है हमारा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो परपेंडि-, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो बेस कितना है बताइए मुझे इसमें? बेस हो जाएगा इसमें कॉट थीटा, हाइपोटेन्यूज हो जाएगा अपना under root one plus cot square theta. Similarly tan को तो हम बता ही सकते हैं, टेन क्या होता है अपना? Perpendicular upon base, perpendicular upon base मतलब वन अपॉन कॉट थीटा। तो इस तरीके से अगर हमने इनको कर लिया, इनका, इनको रेसिप्रोकल करके बाकी भी निकाल सकते हैं। साइन को रेसिप्रोकल कर देंगे कॉस सेक आ जाएगा, कॉस को रेसिप्रोकल कर देंगे सेक आ जाएगा, टेन को रेसिप्रोकल कर देंगे तो कॉट तो है ही है। तो इस तरीके से हमने बहुत ईजी तरीके से बिना किसी आइडेंटिटी को काम में लिए हमने सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को कन्वर्ट करना सीख लिया। इस तरीके से अगर आप छोटा सा ध्यान रखोगे कि एक ट्राइंगल बनाना है आपको और उस ट्राइंगल की सारी साइड किस फॉर्म में होनी चाहिए, जिस ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में आपको कन्वर्ट करना है उस फॉर्म में होनी चाहिए, ठीक है। आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले ये देखना है कि जिसमें भी कन्वर्ट करना है वो किसका रेसिप्रोकल होता है। जैसे यहाँ पे हमको कॉट को कन्वर्ट करना था, कॉट में कन्वर्ट करना था, तो हमने देखा कि कॉट टेन का रेसिप्रोकल होता है, तो tan theta is equal to one upon cot theta. फिर वहां से हमने ट्राइंगल बनाया और उसके, उसकी हेल्प से हमने सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को कन्वर्ट कर लिया। तो इस तरीके से बहुत सिंपल ट्रिक के साथ में आप कर सकते हो, बिना किसी आइडेंटिटी की हेल्प से इनको कन्वर्ट ईजिली कर पाओगे आप, ठीक है। तो इसी तरीके से आप, आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो इनको वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you, thank you very much.